Reading और राइटिंग कैसे एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है, कि कैसे एक दूसरे पे प्रभाव डालता है, तो ये हम लोग यहाँ पे क्लैरिफाई करेंगे उनके रिलेशनशिप को। फर्स्ट पॉइंट है reading and writing as language skills. दोनों, रीडिंग हो चाहे राइटिंग हो, ये दोनों ना लैंग्वेज के एक इंपॉर्टेंट स्किल्स हैं जिसमें डिकोडिंग और इनकोडिंग लैंग्वेज शामिल होता है। डिकोडिंग यानी रीडिंग और इनकोडिंग यानी राइटिंग। डिकोडिंग में क्या होता है कि जब कोई सिंबल या लेटर जब लिखा हुआ फॉर्म को हम लोग साउंड में बदलें तो उसको हम लोग बोलते हैं डिकोडिंग, यानी कि रीडिंग करना, और राइटिंग बस इसका उल्टा। तो दोनों के दोनों ना कॉमन एलिमेंट्स को शेयर करते हैं, चाहे वो वोकेबलरी हो, दोनों में रहता है ना वोकेबलरी, ग्रामर दोनों में रहता है, कंप्रीहेंशन समझना है, प्रोफिशिएंसी, अगर एक लैंग्वेज में आप प्रोफिशिएंट हैं, यानी कि एक लैंग्वेज में एक चीज़, सॉरी, एक स्किल में आप प्रोफिशिएंट हैं, यानी कि अगर आप लिखने में माहिर हैं, तो ये ना दूसरे को भी को भी बढ़ाएगा। अगर लिखने में उस्ताद हैं तो आप रीडिंग में भी उस्ताद हो जाएंगे, अगर रीडिंग करने में आप बहुत तेज़ हैं तो आप लिखना भी अच्छा सीख सकते हैं। तो ये, ये, तो इस प्रकार से रीडिंग और राइटिंग एक लैंग्वेज स्किल है और जो हम लोग पढ़ चुके हैं। सेकंड में है रीडिंग इन्फ्लुएंसेस राइटिंग, कि कैसे रीडिंग राइटिंग पे प्रभाव डालता है। अभी पढ़े थे ना कि अगर एक में प्रोफिशिएंट हैं तो वही वाला ये। Reading widely and regularly exposes individuals, जो इंडिविजुअल होता है उसमें क्या होता है कि रीडिंग अगर आप कर रहे हो तो क्या होगा, जब पढ़ोगे तो आप अलग अलग राइटिंग स्टाइल्स को देखोगे, ऐसे कि कोई कोई अलग राइटर है, कभी कोई अलग राइटर है, तो उसके राइटिंग स्टाइल्स को आप देखोगे, समझोगे, सेंटेंस स्ट्रक्चर को समझोगे, देखोगे कि किस तरह का ये शब्द इस्तेमाल करता है, किस तरह का वोकेबलरी ये इस्तेमाल करता है, उसका आइडिया कैसा है। तो इससे क्या होगा, इससे एक ना नॉलेज का बेस क्रिएट होगा, एक इंसान का नॉलेज का एक एक प्लेटफॉर्म तैयार होगा और वो उसको ना एग्जाम्पल्स देखा दिखाएगा कि, कि इफेक्टिव राइटिंग्स कैसा होता है। तो इसकी वजह से क्या होगा कि रीडिंग हेल्प करेगा इस प्रकार से लैंग्वेज फ्लुएंसी में, लैंग्वेज फ्लुएंट होगा, यानी एक फ्लो बनेगा, क्रिएटिविटी बढ़ेगा, क्रिटिकल थिंकिंग होगा कि वो आलोचनात्मक थिंकिंग कर पाएगा, क्या सही क्या गलत, तो उससे क्या होगा, राइटिंग स्किल अच्छा होगा बस। अब ठीक इसका उल्टा, राइटिंग इन्हेंस करेगा रीडिंग एबिलिटीज़ को। देखो राइटिंग में क्या चाहिए, राइटिंग में ना डीप अंडरस्टैंडिंग चाहिए, लैंग्वेज के रूल्स का, सेंटेंस का कैसा कंस्ट्रक्शन होना चाहिए, स्ट्रक्चर होना चाहिए उसका, वोकेबलरी का कैसा यूजेज होना चाहिए उसका। तो क्या होगा, जब इंडिविजुअल लिखने में इंगेज होगा, इंगेज करेगा अपने आप को, तो उसके वजह से क्या होगा, उसका ना अवेयरनेस बढ़ेगा लैंग्वेज मैकेनिक्स का, कि कैसे लैंग्वेज का क्या रूल्स है वो समझेगा वो। उसके वजह से उसका रीडिंग में कंप्रीहेंशन बढ़ेगा, यानी कि रीडिंग का किस तरह का समझ डेवलप होगा। इस प्रकार से हम लोग देख पाएंगे कि राइटिंग की कैसे इंडिविजुअल को फोर्स करेगा कि तुम एनालाइज करो, जो भी तुम लिख रहे हो उसको एनालाइज करो, उसका विश्लेषण करो, उसको व्याख्या करो यानी इंटरप्रेट करो, और सिंथेसाइज इन्फॉर्मेशन, जो इन्फॉर्मेशन ये दे रहा है उसको मिलाओ, जोड़ो। तो इसके वजह से क्या होगा कि रीडिंग स्किल्स बढ़ेगा। फोर्थ पॉइंट है reading and writing promote language development. अब देखो, पहला हम लोग पढ़े कि दोनों एक लैंग्वेज, एक स्किल है, लैंग्वेज स्किल है। दूसरा पढ़े कि रीडिंग राइटिंग को पे प्रभाव डालता है, राइटिंग को अच्छा करता है। वहीं तीसरा पढ़े कि राइटिंग Reading को अच्छा करता है। अब फोर्थ पॉइंट में ये पढ़ेंगे कि Reading और राइटिंग दोनों मिल करके लैंग्वेज के डेवलपमेंट पे ध्यान देता है। अभी देखो, दोनों कंट्रीब्यूट करता है लैंग्वेज के डेवलपमेंट पे। Reading से क्या होता है कि Reading इंडिविजुअल्स का लैंग्वेज के प्रोफिशिएंसी, यानी कि उसमें जो प्रोफिशिएंसी है, यानी उसमें जो स्किल है, क्षमता है, उसको बढ़ाता है। फिर क्या होता है, वो Reading वोकेबलरी को बढ़ाता है। आप अगर Reading कर रहे होगे रेगुलरली तो आपका जो वोकैब्स है, जो शब्द का जो कोश है, आपका डिक्शनरी बढ़ेगा। इसकी वजह से क्या होगा, आपका कंप्रीहेंशन बढ़ेगा, Reading कंप्रीहेंशन, आपका समझ बढ़ेगा, आप ज़्यादा कुछ समझ पाओगे, ठीक है। राइटिंग क्या करता है दूसरे हैंड पे, राइटिंग करता है एक इंडिविजुअल को अलाउ करता है कि वो अपने थॉट्स को, अपने आइडियाज़ को, अपने ओपिनियन को क्लियरली और एक ऑर्गेनाइज्ड मैनर में, एक सीक्वेंस में वो एक्सप्रेस कर पाए। तो इसकी वजह से क्या होगा, कहीं ना कहीं लैंग्वेज डेवलप होगा। तो इस प्रकार से हम लोग सब कुछ चारों चीज़ को समझे। पांचवा है फीडबैक लूप। दोनों Reading और राइटिंग एक फीडबैक लूप को क्रिएट करता है। फीडबैक लूप मतलब, फीडबैक मतलब क्या होता है कि आप कहीं पे किसी होटल में गए या फिर किसी कोई आपने कोई सामान खरीदा तो आपने उसका फीडबैक दिया कि अच्छा था या बुरा था। तो यहाँ पे ना दोनों एक फीडबैक को क्रिएट करता है, फीडबैक लूप को एक प्लेटफॉर्म तैयार करता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि इम्प्रूवमेंट इन वन स्किल, अगर एक में आप कोई स्किल में आप में आपका इम्प्रूवमेंट होता है तो दूसरे पे भी प्रभाव डालेगा, यानी कि दूसरा स्किल भी बढ़ेगा। तो ये सब कुछ था। उसी प्रकार से राइटिंग भी इनेबल करता है इंडिविजुअल को कि वो जो गैप है Reading कंप्रीहेंशन में उसको ख़त्म करे और फिर prompts them to seek out further reading materials, ताकि वो और भी Reading मटेरियल को खोजे और फिर उसको मजबूत करे अपने स्किल्स को। तो यही सब समरी है। जैसा कि समरी होता है कि जो भी हम लोगों ने ऊपर में पढ़ा उसको यहाँ बताएगा कि Reading कैसे इनरिच करता है, बढ़ाता है राइटिंग को, कि जब उस इंडिविजुअल को अलग अलग राइटिंग स्टाइल्स के लिए एक्सपोज एक्सपोजर देता है उसको। तो ये सब कुछ थे। I hope कि आप समझो समझे होगे। मैंने मेन मेन पॉइंट्स डिस्कस कर लिया है और यहाँ पर और भी है, लिखने के टाइम में आप सारा यहाँ से आप कॉपी कर सकते हो, समझ सकते हो। Thank you.